Hey guys, my name is Syed Shahbaz Saleem and you're watching my YouTube channel SAK Creations. So guys, ये जो डिज़ाइंस है ये बहुत ही सिंपल डिज़ाइंस है और बिगिनर्स के लिए ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और इससे पहले तो शायद ये डिज़ाइंस आपने नहीं देखा होगा, अगर देखा भी होगा तो दूसरे कलर पे देखा होगा, बिकॉज डिफरेंट डिफरेंट कलर पे जो डिज़ाइंस बनते हैं उनसे भी काफ़ी सीखा जा सकता है, ठीक है। तो डिफरेंट कलर में डिफरेंट कंट्रास्ट होते हैं और डिफरेंट तरीके का लुक होता है, तो उससे भी आप काफ़ी सीख सकते हैं। सो इसके लिए तो ये जो डिज़ाइंस है सिंपल है, इसमें बॉर्डर है एक और स्लीव्स में एक बीच में बूटा है, ठीक है। और स्टोन चैन और बीड्स से बना के एक लाइक ड्रॉप टाइप का बूटा बना है, एक सेंटर में ओनली वन बूटा है और एक दूसरी स्लीव्स में है। और बैक में बैक में पॉटनेक बनाने वाले हैं इसमें हम। और दो कलर के रेशम हमने यूज़ करे, एक तो 104 नंबर राज कंपनी में रेशम 104 नंबर गोल्ड होता है और दूसरा I think seventy sixty four green है। आ, ये दो कलर हमने जो यूज़ करें, ठीक है। तो अभी लोड सिल रहे थे हम स्लीव्स में, तो ये भी लोड हो गए। अब उसके एक ऊपर की लाइन्स हम सिल रहे हैं जिसको शुगर बीट्स बोला जाता है। और इन सब मटेरियल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप परचेज़ करना चाहते हो तो वहाँ जाके आप ज़रूर परचेज़ कर सकते हो। सब जेन्युइन मटेरियल्स है और अच्छे प्राइस में, तो आप चेक कर सकते हो एक बार ज़रूर। तो अभी हम शुगर बीट्स स्टिच कर रहे हैं। आ, ये तो काफ़ी इजी वर्क होता है, अगर कोई बिगिनर्स है वो स्टार्ट कर रहा है और शुगर बीट्स से सिलना चाहता है या उसके फ्लावर्स बनाना चाहता है तो ईज़िली बना सकता है। आई थिंक उसे कोई प्रॉब्लम से फेस नहीं करनी पड़ेगी। और अदरवाइज़ इसके अलावा अगर कोई कुछ काम करता है तो उसे थोड़ी बहुत प्रॉब्लम शुरुआत में फ़ेस करनी पड़ेंगी और उसके बाद धीरे धीरे अगर वो आ, सीखना ही चाहता है तो ज़रूर वो करने लगेगा, उसे कोई प्रॉब्लम्स की बात नहीं है। बिगिनर्स के लिए ये वीडियोस काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, तो आप तो शुरुआत से आखिर तक देखें और हर एक पार्ट को ध्यान से देखें, ज़रा भी स्किप मत करें तो ज़्यादा अच्छा है। उससे क्या होगा कि आपको समझ में ज़्यादा आएगा कि क्या बेस्ट है क्या नॉन बेस्ट है और किस तरह से किस चीज़ को सिलते हैं वो भी आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर हम सिलने वाले हैं, आ, स्टोन चैन हो गई है अभी, और अभी तो शुगर बीट से सिली जा रही है। इसके ऊपर अभी मैं दिखाता हूँ कि क्या सिलने वाला है, ये देखिए, ठीक है। ओके, मोती सिलेंगे हम इसके ऊपर। तो अभी हम फ्रंट नेक में हैं, फ्रंट नेक में एक ही साइड में वर्क होता है। तो यहाँ पे ये जो मोती है इसका साइज़ है चार नंबर, और ये काफ़ी अभी न्यू सैंपल से सेट हुआ है, ये काफ़ी ज़्यादा ही चल रहा है बिकॉज़ सिंपल डिज़ाइन जिनको चाहिए, जिनका बजट है टू थाउजेंड रुपीज़ के अंडर, उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। ब्राइडल में भी आप इसे पहन सकते हैं, पर हेवी साड़ी पे आई थिंक नहीं चलेगा ये, सिंपल साड़ी पे चल जाएगा। हेवी साड़ी पे आप इसे नहीं चला सकते हैं क्योंकि ब्राइडल ब्लाउज़ में ये नहीं आता है, ये सिंपल ब्लाउज़ में आता है। लिटिल बिट फंक्शंस के लिए लाइक एनिवर्सरी, बर्थडे पार्टीज़, उनमें आप पहन सकते हैं। तो ब्राइडल कलेक्शन का नहीं है बट काफ़ी ज़्यादा ही अच्छा डिज़ाइंस है। सिंपल डिज़ाइंस कुछ ऐसे होते हैं जो ब्राइडल से भी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं, जैसे कि आपने मेरी बहुत सारी पुरानी वीडियोस में देखा होगा जहाँ पे हमने कुछ ऐसे सिंपल डिज़ाइंस आपके साथ शेयर कर रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो अभी हम फेविक्विक क्विक से ग्लू की लाइन लगा रहे हैं। सेम आपको मैनेज करना है गैप, ऊपर नीचे या कम ज़्यादा गैप मेंटेन आपको ख़ुद करना है। तो बहुत ही आराम से करें, उसको हल्का सा प्रेस करेंगे तो ग्लू निकलेगा, उसको आप स्टिक कर सकते हैं। और इसके ऊपर हम लगाने वाले हैं कुंदन्स। अभी मैं वो भी आपको दिखाने वाला हूँ किस कलर के हम लगाने वाले हैं, ठीक है। आराम से पूरे में एक बार लगा लें और उसके बाद में आप लाइन से स्टिक करते हुए चिपकाते हुए चले जाएं। थोड़ा थोड़ा लगाएंगे तो आपकी मर्ज़ी, आप जिस तरह से लगाना चाहते हैं, करना चाहते हैं। अगर आप बिगिनर्स हैं तो आप मेरी माने तो आप थोड़ा थोड़ा सा ही ग्लू लगाएं, क्योंकि आप ज़्यादा लगाएंगे और आप भूल जाते हैं काम या जल्दी नहीं कर पाते हैं तो ये सूख सकता है। तो आप थोड़ा सा लगा के ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। इस तरह से लगाना है आपको। अभी इसमें हम जो कुंदन्स लगाने वाले हैं वो भी आपको दिखाएंगे। और कुंदन्स के बाद कुंदन्स के ऊपर हम गोल्ड स्प्रिंग स्टिच करेंगे। तो हमने 64 जो रेशम है वही कलर का कुंदन्स चूज़ करा है। तो कुंदन्स चिपकाने के बाद हमने उसे thirty minutes, thirty to forty five minutes हमने उसे छोड़ने के बाद में अब हमने सोचा उस पर गोल्ड स्प्रिंग स्टिच करी जाएगी और इसके बाद ही ऊपर का काम होगा। ये देखिए एक बॉर्डर हो गया ये, और इसके बाद अभी ऊपर का काम होगा जो कि काफ़ी ज़्यादा ही अच्छा है। इसमें जरकन स्टैंड के फ्लावर्स बनेंगे तो वो काफ़ी अच्छे होते हैं। और थोड़ा आ, सिंपल ब्लाउज़ में अगर आप जरकन से ज़्यादा यूज़ करते हैं तो वो थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा, बिकॉज़ जरकन जो होते हैं अभी उसमें रेट में टू टाइम एक्स्ट्रा मनी देनी पड़ती है। पहले जो पैकेट आपको मिलता था one eighty rupees, one seventy rupees, अभी राइट now वो थ्री हंड्रेड, थ्री फिफ्टी ऐसा हो गया है।
ठीक है। तो वो का जो हम मटेरियल यूज़ करते हैं वो काफ़ी ज़्यादा ही, पहली बात तो वो सारा ओरिजिनल होता है। आप जितना भी मटेरियल हमारे यहाँ का देखेंगे जो हम अपने प्रोडक्ट में यूज़ करते हैं वो सब आपको ओरिजिनल ही दिखेगा। और ज़्यादातर सब मटेरियल एक्सपेंसिव होते हैं जिनमें शाइनिंग नहीं जाती है। तो इसके लिए हमारा काम थोड़ा सा महंगा है पर अच्छा काम है, लॉन्ग लाइफ चलता है अगर आप अच्छे से ब्लाउज़ का केयर करेंगे, ठीक है। तो अभी हम बैक में हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था पॉट नेक बनाने वाले, तो पॉट नेक की पहले हम शुगर बीट्स स्टिच कर रहे हैं पॉट नेक की लाइन पे। और ये देखिए जो पॉट नेक होता है ऊपर बोट होता है, नीचे राउंड होता है। तो आप इसे कैसे लगाएं, जैसे कि आप मान लीजिए टेन इंचेस आपको बैक नेक रखना है तो उसमें आप थ्री इंचेस ऊपर बोट नेक लगा सकते हैं, थ्री एंड हाफ इंच, बाकी सिक्स एंड हाफ इंच नीचे राउंड में लगा सकते हैं। उससे परफेक्ट बोट नेक आप बना सकते हैं। आप हमेशा याद रखें थर्टी से थर्टी सिक्स इंचेस चेस्ट में अगर आप बैक नेक बनाना चाहते हैं पॉट नेक, तो थ्री इंचेस ऊपर का ड्रॉप रखें और सेवन इंचेस नीचे का रखें, तो वो एक परफेक्ट बोट नेक अच्छे शेप में बन जाएगा। तो ये मेरी सलाह है आपको, अगर आप बोट नेक डिज़ाइन करना चाहते हैं या उसकी मार्किंग भी आप सिंपल क्लाथ पे करना चाहते हैं तो ये एक अच्छा आइडिया है। आप हमेशा याद रखें three inch three and half inch ऊपर का बोट नेक निकाल दें और नीचे का सेवन इंच राउंड कर दें, एक परफेक्ट बोट नेक बन जाएगा। तो अभी हम थ्री शुगर बीट्स और वन मोती इस तरह से स्टिच कर रहे हैं, ये देखिए। Okay, same as it is आपको भी करना है। और अगर आप चैनल पर अभी तक हैं, वीडियोस देख रहे हैं तो वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि लेडीज़ फैशंस को लेके aari work, hand embroidery, maggam work, zardozi, ये सब चीज़ों में मैं जो भी अपने वहाँ पे काम कराता हूँ या जो भी अच्छा होता है, जो मुझे लगता है आपके साथ शेयर करना चाहिए, उस पर मैं काम करके वो ज़रूर शेयर करता हूँ। तो आप ज़रूर वीडियोस को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं कुछ दिनों से देख रहा हूँ कि चैनल पर थोड़े से इम्प्रेशंस और थोड़ा सा रिवॉर्ड जो होता है वो कम हो गया है मेरा। तो sometimes I feel unmotivation, so that's why I ask you कि अगर आपको लगता है कि मुझे कुछ चेंजेस करने चाहिए तो मैं उस पर भी काम करूँगा और उसको भी सही करूँगा। तो अभी हम बैक में जो कुंदन हमने स्टिच करे थे उसमें ही गोल्ड स्प्रिंग स्टिच कर रहे हैं इस तरह से, ये देखिए।
और गोल्ड स्प्रिंग आपको हमेशा अपने जो निडल्स होती है उसके साइज़ से कट करना है। जैसे कि ये निडल्स सेवन नंबर निडल्स है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हैं, परचेज़ भी कर सकते हैं। आपको ये थ्री सेट में मिलेगी। आप थ्री का एक बंडल होता है, उसमें आपको थ्री निडल्स मिलेगी, या एक छोटी होगी और दो बड़ी होंगी, ठीक है। जैसे कि एक शुगर बीट्स के लिए होती है और एक गोल्ड स्प्रिंग के लिए होती है। एक छोटी जो होती है उससे आप रेशम का काम सी सकते हैं। तो अगर आप बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप चेक कर सकते हैं। आ, अच्छे प्राइस में और जेन्युइन चीज़ आपको मिल जाएगी। जो हम यूज़ करते हैं वही आप भी यूज़ कर सकेंगे। और चैनल पर नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करो और जो भी आपको कमी लगती है मेरे कंटेंट में, मेरे काम में, क्योंकि मैं जहाँ तक जानता हूँ इस तरीके का कोई काम यूट्यूब पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। आप जितना भी सर्च कर लोगे आपको इस तरीके का काम कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा। तो इसके लिए मैं सोचता हूँ कि आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँ कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें, वीडियोस को लाइक करें और जल्दी से मेरी एक वीडियोस आप ट्रेंडिंग में करवा दें तो बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी मेरी और मुझे अच्छा फील होगा, ठीक है। और अभी कुछ प्रॉब्लम्स हैं और मैं उन पे काम कर रहा हूँ, उन्हें फ़िक्स कर रहा हूँ। और मेरा व्लॉगिंग चैनल भी है, अभी मैं उस पर व्लॉगिंग नहीं कर पा रहा हूँ बिकॉज़ रमज़ान में ज़्यादा हम बाहर नहीं जा पाते हैं, रोज़े रखते हैं, इबादत करते हैं, अल्लाह से ताल्लुक़ ज़्यादा होते हैं, तो इस वजह से हम बाहर नहीं जा पाते हैं। बट ईद के बाद हम कोशिश करेंगे रेगुलर आपको व्लॉग्स देखने को मिले जिस पे आपको भी अच्छा लगे, थोड़े फ़न फ़नी व्लॉग्स, थोड़ा हम लोगों का फैमिली व्लॉग्स, वर्कर के साथ मस्ती और घूमने फिरने कहीं जाना, तो वो आपके साथ उस चैनल पे भी शेयर कर सकेंगे। तो अगर आप चाहते हैं चेक करना तो आप जाके मेरी प्रोफाइल में मेरा व्लॉगिंग चैनल ज़रूर चेक करिएगा, अच्छा लगेगा आपको। अगर उसमें मैंने दो वीडियोस डाली हुई हैं ऑलरेडी, आप चेक करिएगा। अगर आपको अच्छा लगता है तो उसको भी सब्सक्राइब करिएगा और एक अपना प्यारा सा कमेंट वहाँ पर ड्रॉप करिएगा अपने नाम के साथ, ठीक है। तो अभी हम स्लीव्स में जरकन की, जरकन स्टैंड की बूटीज़ स्टिच कर रहे हैं, एक बीच में रख के सेवन ऑल अराउंड स्टिच कर रहे हैं, ये देखिए, ठीक है। तो बस टाइम हो गया है इसका फाइनल लुक आपके साथ शेयर करने का, जो कि काफ़ी ज़्यादा ही एंटिक है और बहुत ही ब्यूटीफुल भी है।
और इस डिज़ाइन का प्राइस गाइज़ नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ है। और अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपको देखिए, आपको कपड़ा नहीं भेजना होगा, आप बस कलर बता सकते हैं उस पर आपको कौन सा कंट्रास्ट चाहिए। लाइक अगर आप ब्लू है, आपको साड़ी में आपकी ब्लू पिंक है तो ब्लू कलर पे पिंक कंट्रास्ट यूज़ करके आप बना सकते हैं। तो आपको कपड़ा भेजने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप ऑनलाइन मेज़रमेंट भी दे सकते हैं। मेज़रमेंट आपको लाइक बैक हाइट बतानी है, नेक बताना है, स्लीव्स, स्लीव्स का लूज़ और चेस्ट वेस्ट, बस यही आपको साइज़ बताना है। और आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा, सिंपल डिज़ाइन है नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ में, तो आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें। अगर वीडियोज़ अच्छी लगी तो वीडियोज़ को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जब तक अपना ख्याल रखें, मिलते हैं न्यू वीडियो में। Thank you so much, bye.